मुझे कुछ समय पहले एक टॉपिक दिया गया था कि माम फोर प्ले क्या होता है और कैसे करना है आप इसके बारे में एक वीडियो बनाएं हाई, I'm Dr. Neha Mehta, मैं क्लिनिकल साइकोलोजिस्ट हूँ और कुछले 10 साल से प्राक्टस कर रहे हूँ Sexual Counseling मेरा Expertise है आज मैं अपनी इस वीडियो में बात करूँगी कि फोर प्ले कैसे किया जाएं, कहां कहां फोर प्ले करना चाहिए, इसकी क्या importance है और फोर प्ले जब हम करते हैं तो हमारी बॉडी में क्या changes होते हैं, इसके क्या benefit हो सकते हैं यह सारे topics को हम discuss करेंगे, फीविल की बॉडी में कहां करना चाहिए, मेल की बॉडी पे कैसे होना चाहिए, यह सारे doubts हम clear करेंगे अपनी इस वीडियो में बहुत से questions हैं जो sex के बारान या sex के बाद हमारे दिमाग में रहते हैं और हमें नहीं पता है कि कैसे करना है, क्या doubts हैं, सही guidance लेने के लिए बहुत से लोग, बहुत doctors को दिखाते हैं, लेकिन सही guidance तक नहीं पहुच पाते हैं मैं अपनी चानल के मादियम से कोशिश करती हूँ कि आपको सही guidance दे पाऊँ और कुछ ऐसे myths को दूर कर पाऊँ जो आपको sexual activity से related आपके दिमाग में हैं सबसे पहले इस चानल को subscribe कर दीजए क्योंकि बहुत से topics हैं जो मैं clear करने वाली हूँ subscribe करना नहीं बूलेंगे साथ-साथ इस वीडियो को like करें और share करें ताकि और आपके friends हैं जिनने doubts हैं, issues हैं उस तक हम पहुँच मैं देखिए जो मेरे efforts हैं, जो मेरी directions हैं में चाहती हूँ आपको clearly पहुँचे और अगर ऐसे कुछ topics हैं, कुछ ऐसी चीज़ी हैं जिनके बारे में आप पुछना चाहते हैं, comment section में लिख देजिए ताकि मुझे भी पता चले कि आप मुझसे किस topic के बारे में discuss करना चाहते हैं साथ साथ अगर आप मेरे Instagram और Facebook में मुझे connect करना चाहते हैं, तो Dr. Neha Official है, आप यहां connect करिए और अगर आप में इसे personalized session book करना चाहते हैं, तो www.Dr. Neha Mehta.com अब मुझे connect कर सकते हैं Subscribe कर दीज़ा तो ज़गे में बात कर रही थी 4Play के बारे में, as a female मैं बहुत खुल के topics के बारे में बात कर दी हूँ, क्योंकि इतने समय से patients देख रही हूँ और उन्हें समझाना भी चाहती हूँ कि हर act बहुत important होता है Sex क्या है? Sex एक basic human need जरूर है, लेकिन साथ-साथ ये एक feeling है, ये भाव है सोच ये अगर आप stress में हैं, आप परिशान हैं, तो आप sex attempt नहीं कर सकते या फिर वो एक formality हो जाएगा जब तक आप अपने दिमाग से free नहीं है, आपका partner आपका साथ नहीं दे रहा है तो आपके pleasures के बारे में नहीं सोच रहा है, तब sex attempt करना negative impression ही देगा मेरी video participant नहीं बताया था कि अगर आप पहली बार sex करने जा रहे हैं तो इस video को जरूर देखें, वो आपने देखनी है ताकि आपका concept sex related clear हो जाए तो अगर मैं बात करूँ four play की, तो तीन चीज़े हैं sex में जो अपने ध्यान रखनी है पहला है four play, play, that means your sex activity and third is out play बहुत से लोग हैं जो इस चीज़ को complain करते हैं कि मेरी wife को feel नहीं होता है या वो orgasm तक नहीं पहुंचती, चरण सीमा तक नहीं पहुंचती है और males में ऐसा रहता है कि मेरी wife बहुत जल्दी ठक जाती है, मैं अभी वहां तक नहीं पहुंच पाता हूँ जब उनकी sexual timing match नहीं होती है, तो इधर दोनों partner में से किसी ना किसी को complain रहती है कि मैं sex से खुश नहीं हूँ और फिर circle शुरू होता है, आपस में लडाईयों का, एक extramarital affair का, prostitution का, क्यों? क्योंकि आप खुल के लिए बोल पा रहे हैं कि आपको क्या problem है अब इस चीज को समझने की कोशिश करें कि four play, sex and out play, तीनों की बराबर importance है four play ऐसी activity है जो आपको sex से पहले erect करती है सोचिए, आपके दिमाद में चल रहा है कि आज मैंने अपनी wife के साथ, या अपनी partner के साथ, अपनी girlfriend के साथ sex करना है तो आप क्या है कि आप शुरू से उसको imagine करने लग गए, वो आईगी में ये करूँगा, हम ऐसे करेंगे तो आपकी brain ने hormone produce करना शुरू कर दिया तो इवन अगर आप उसे देख रहे हैं, या उसे मिल रहे हैं, या अभी आपने सरफ उसको हाथ मिलाया है, बाल चुए है तो आपको erection feel होने लगी में इसमें erection जल्दी आ जाती है female के comparatively लेकिन female ने अभी ऐसा नहीं सोचा है, या उसने ऐसा plan नहीं किया है तो हो सकता है कि आपने सीधा sex करना शुरू किया तो उन्हें erection feel ही नहीं होई है ऐसे में females बाद में भी complain करती हैं that this man is not attached to me ये सिरफ मुझे sex करना चाता है, मुझे प्यार नहीं करता प्यार इसलिए नहीं पहुच पाता क्योंकि आप उन्हें भी erect नहीं कर रहे हैं क्यों नहीं कर रहे हैं क्योंकि अभी आपने उनके साथ four play नहीं किया four play आपको loved महसूस कराता है, आपको बराबर का pleasure के लिए ready करता है जब आप four play करेंगे तो आपकी female और male partner दोनों की erection महसूस करेंगे और उस activity में बराबर का साथ देंगे अब मैं बात करूँ कि four play कैसे करना चाहिए, ये भी बहुत common question है four play के लिए कोई गरंथ नहीं है, कोई किताब नहीं है four play एक ऐसी activity है, जो आपकी female और male partner को love होने का आप जरूरी हो उनकी body आपके लिए जरूरी है, उसका हिसास कराती है sex और marriage की क्या importance है, इस पर मैंने एक वीडियो कुछ समय पहले बनाई थी जो लोगों को बहुत पसंद आई थी, हम 8 महीने में 40 के views तक पहुच गए थे उस वीडियो पर ये वीडियो है, आप जरूर देखें, जहां मैंने बताया था कि sex करने से कैसे marriage और मदूर हो जाती है तो sex जब होगा और वो सही foreplay के साथ होगा, तो आपकी bonding सादा strong हो जाएगी वो लड़का या लड़की आपको छोड़के नहीं जा पाएगा क्योंकि उसको ये महसूस हो गया है कि तुम दो उसके pleasure के लिए उतनी ही जादा involved हो वो कैसे कर सकते हैं, देखे पहले ये Smith को तोड़िये कि लड़की की body में सरब वो दो जगाएं नहीं होती है जहां से उसा erection होती है, हर चीज, हर चीज foreplay में काम कर सकती है चाहे वो बालों पे हाथ लगाने से लेकर, garden पर हाथ लगाना है, kiss करना है, eyes को touch करना है आपके chest के साथ play करना हो सकता है, tummy हो सकती है, thighs हो सकती है, feeds हो सकते है कई लोगों को female के feeds को cuddle करना बहुत अच्छा लगता है Everything, आपकी कमर, everything, everything comes in foreplay ऐसा ज़रूरी नहीं है कि आप सरब वजाइना को लिख करेंगे या उसके साथ play करेंगे वही उनको foreplay की feeling देगा Similarly, boys में ऐसा ज़रूरी नहीं है कि आप उन्हें low job दे या आप उनको touch करें तभी उन्हें कुछ होगा Even their shoulders, head massage, everything is included in foreplay बराबर ये चीज़ें ज़रूरी हैं और इसका basic concept है कि आप उन्हें उस pleasure तक ले आएं जहाँ वो ready हो जाएं ताकि बाद में आपकी timing match करें किस चीज़ के timing? कम timing मतलब ऐसी timing जहां male अपना sperm और female अपना ova, orgasm बराबर के time पर display करें ताकि आप लोग अगर reproductive होना चाहतें या फिर sex enjoy करना चाहते हैं वो सही समय पे पहुँचे इसलिए जरूरी है इस तीस को समझना कि ऐसा जरूरी नहीं है कि सरफ वही organ, sex organs को touch करने से ही feel आता है हर body के organ को touch करने से वही erection का feel आएगा Everything is equally important for play यही बताता है कि सीधा sex ना करें, हम कोई porn stars नहीं है सीधा sex से पहले हम जितना time female या male की body को यह लगाने में बताएंगे कि You are important, your every body part gives me good feeling तब तक हम वहां तक नहीं पहुच पाएंगे फिर मैं अगले stage की बात करूँ, sex देखे, sex की कोई समय सीमा डिवेशन नहीं होती है घड़ी नहीं देखिये, enjoy की, यह present रही है तो आप जादा उसे pleasurable बना सकते हैं फिर अगर मैं बात करूँ, outplay की मैं अलग video बना सकती थी इस topic पे लेकिन 4play के साथ इसलिए बना रही हो ताकि आपको समझ में आ जाए outplay भी बराबर important है outplay का मतलब है sex होने के बाद जब आप discharge कर चुके हैं, कम कर चुके हैं उसके बाद आपकी body में कुछ occurredness आती है, rigidness आती है आपके muscles और आपके veins आपके bones कुछ समय के लिए थोड़ा सा उनके अंदर जिसे हम बोलते हैं, tension आ रही है या वो हिल रहे हैं कोई बात नहीं, आपके heartbeat तेज हो जाएगी जैसे आप exercise करने के बाद होता है उसके बाद आप outplay जरूर करें outplay का मतलब सरफ touch करना नहीं है outplay का मतलब है indication देना that they are important उसके लिए आप कुछ बोल सकते हैं कुछ बात कर सकते हैं I love you, you are very important, I like doing today कुछ भी, कोई भी ऐसा sentence जो आपके partner को worthiness की feeling दे outplay is equally important चाहे आप उनके cheeks touch कर दीजे चाहे बिक smooch कर दीजे चाहे आप उनके forehead पे किस कर सकते हैं male partner की chest पे किस कर सकते हैं ताकि उन्हें ये feel हो that this was the best ever और वो आपके लिए बहुत important है बहुत से couples में ये भी problem आती है कि outplay नहीं होता है किया और कपड़े पहने और खतम इससे feel आता है कि आप सरफ एक toy थे वो जादा आपने involved नहीं थे equally ये चीजें important है for play, sex and outplay तो ये सरफ एक one-oh activity नहीं है कि बस किया और छोड़ा it is a feeling and you have to go on this journey together ये एक journey है, ये एक pleasure है इसे please जल्दी जल्दी ने और गुसे में ना करने की बजाए इसको feel करके करें ताकि आप दोनों को वो एहसास किसी गलत भावना के साथ ना होते हुए एक pleasure के साथ हो एक worthiness के साथ हो ये जरूरी है 4play में जरूरी नहीं है कि आपको touch करना है आप बाते भी कर सकते हैं कोई first night की बाद first time की बाद साथ में blue film देखना ये सारी चीज़ें आप कर सकते हैं and it's okay but 4play and outplay is equally equally important और इन पर ध्यान देना बहुत जरूरी especially मैं couples की बात करूँ शादी की कुछ समय बाद दिरे-दिरे romance खतब होने लगता है ऐसे नहीं ये सारी activities जरूर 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 करें ताकि आप दोनों same समय पे same time पे same feeling के साथ अपने चरम सुप तक पहुच पाएं और अगर आप बेबी करना चाहते हैं तो please इसकी importance बहुत है बहुत जरूरी है साथ-साथ अगर आपको कुछ problem है जैसे males में कुछ medications चल रही होती है sex counseling चल रही है या कोई operate हुआ है हरनिया का या female में copperty insertion है baby हुआ है ऐसी problems जहां पे वो sex attempt नहीं कर सकती है similar four play और out play आपको automatically pleasure तक लेके जाएगा और इसमें आपको sex attempt करने की जरूरत नहीं पड़ेगी तो यह आपको help करेगा तो आशा करती हूँ कि मेरी वीडियो आपको बहुत सारे doubts clear कर पाई होगी बनी रहेंगे, जुड़े रहेंगे फटा-फट से subscribe करेंगे चानल और ऐसा कोई topic है जिस पर आप चाहते हैं कि मैं खुल के बाद करूँ वीडियो बनाओ तो comment section में लिख भेजिए साथ-साथ मेरी भी efforts को appreciate करें subscribe जरूर करें, like जरूर press करें और share कर दें इस वीडियो को, बहुत जल्दी एक और नया वीडियो लेकर मैं आप लगों के साथ हासर होगी